प्यारे बच्चों, आज हम बारहवीं लेखाशास्त्र में quize Abhyas करेंगे। पहला क्वेश्चन है, साझेदारी संलेख के अभाव में ऋण पर ब्याज की दर क्या होगी? इसका आंसर है छः प्रतिशत वार्षिक दर से ब्याज दिया जाएगा। प्रश्न संख्या दो है, साझेदारी संलेख के अभाव में लाभ हानि अनुपात होगा। दूसरे प्रश्न का आंसर है बराबर बराबर। क्वेश्चन नंबर तीन है, साझेदारों की पूंजी पर देय ब्याज किस खाते में लिखा जाता है? ये ब्याज लाभ हानि नियोजन खाते में लिखा जाता है। अगला क्वेश्चन है, सभी अवितरित हानियों को पुराने साझेदारों के पूंजी खाते में किस अनुपात में हस्तांतरित किया जाता है? जितना भी अवितरित यानी कि पुराना बिना बांटा हुआ लाभ हो हानि हो उसे साझेदारों में पुराने लाभ हानि अनुपात में बांटा जाएगा। अगला क्वेश्चन है, चल या परिवर्तनशील विधि के अंतर्गत साझेदारों के पूंजी पर ब्याज को किस खाते में क्रेडिट किया जाता है? परिवर्तनशील विधि फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड में सिर्फ और सिर्फ एक खाता बनता है, वह है पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। अतः साझेदारों के पूंजी खाते में ही ब्याज व अन्य समायोजन किए जाते हैं। ए और बी एक फर्म में दो अनुपात एक में साझेदार हैं, उन्होंने सी को एक बटे तीन हिस्से के लिए प्रवेश दिया, उनका त्याग अनुपात होगा। यदि किसी प्रश्न में नए साझेदार को हिस्सा किस अनुपात में दे रहे हैं, यदि प्रश्न साइलेंट होता है तो यह माना जाता है कि उसे पुराने लाभ हानि अनुपात में ही पुराने साझेदार त्याग कर रहे हैं, उनका जो पुराना लाभ हानि अनुपात दो अनुपात एक है, अतः त्याग अनुपात भी दो अनुपात एक ही आएगा। इसे अगले के प्रश्न में विस्तार से समझा दूंगा मैं। अगला क्वेश्चन है कि एक फर्म में ए बी साझेदार हैं जो तीन अनुपात दो में लाभ हानि बांटते हैं, वे सी को बीस परसेंट यानी कि एक बटा पाँच भाग के लिए प्रवेश देते हैं, नया लाभ हानि अनुपात क्या होगा? तो देखिए, पूरी फर्म का लाभ हम एक मान लेते हैं, उसमें से एक बटे हुए पाँच भाग हम सी को दे देते हैं, बचा हुआ लाभ एक में से एक बटे हुए पाँच आते हैं तो चार बटे हुए पाँच। अब इस चार बटे हुए पाँच भाग को हम पुराने साझेदारों में बांट देंगे। देखो, फर्म का लाभ कितना था?
एक, उसमें से हमने एक बटेवा पाँच भाग दिया हमने सी को, तो बचा कितना? चार बटेवा पाँच। इस चार बटे पाँच भाग को हमें ए और बी में बांटना है, उनके पुराने अनुपात जो कि तीन अनुपात दो हैं, इसमें डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। अब देखिए तीन और दो कितना हो जाता है? पाँच, यानी कि ए को कितना मिलेगा? इस ए को मिलेगा चार बटे हुए पाँच इंटू तीन बटे हुआ पाँच, कितना मिलेगा? तीन बटे हुआ पाँच, यानी कि बारह बटे हुआ पच्चीस। ए को मिलेगा बारह पच्चीस। इसी तरीके से हम बी का देखेंगे, बी का देखेंगे तो बी को मिलेगा चार बटे हुए पाँच का दो बटे हुआ पाँच, यानी कि आठ बटे हुआ पच्चीस। ए को मिला बारह पच्चीस, बी को मिला आठ पच्चीस। अब हम सी का देखेंगे तो सी को हमने बीस परसेंट यानी कि एक बटा पाँच भाग के लिए प्रवेश दिया। चूँकि हम हर बराबर करेंगे बारह पच्चीस और आठ पच्चीस, तो इसे भी हम पच्चीस में बदलने के लिए हर को यदि पाँच से गुणा करेंगे तो अंश को भी किससे करना पड़ेगा? पाँच से। अतः हमारा अनुपात आया बारह आठ व पाँच। अतः आंसर होगा हमारा एक, एक नंबर का आंसर हमारा कहलाएगा ये आंसर। अगला क्वेश्चन है, ए भी एक फर्म में साझेदार हैं, वे सी को एक बटे वे चार भाग के लिए प्रवेश देते हैं, त्याग अनुपात बताइए। इस प्रश्न में भी प्रश्न साइलेंट है कि पुराने साझेदार नए साझेदार को किस अनुपात में हिस्सा दे रहे हैं, कितना त्याग कर रहे हैं। तो हम यही मान के चलेंगे कि जो it means वो पुराने अनुपात में ही त्याग करते हैं, चूँकि एक ए बी एक फर्म में साझेदार हैं। किस अनुपात में ये प्रश्न साइलेंट है, यानी कि वो बराबर के साझेदार हैं, तो वो त्याग भी क्या करेंगे, बराबर। आता है हमारा आंसर क्या होगा, दो। फिर लास्ट क्वेश्चन है। Thank you. हाँ, अगर हमारे channel YouTube channel Rajkumar Tolambiya को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और फॉरवर्ड कीजिएगा। धन्यवाद।